नमस्ते साथियों, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं राइट इन फ्लो का वीडियो। मैं हूं आपका साथी Pradeep Maurya और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BSc nursing course admission 2022-23 के बारे में। मतलब कि 2022-23 में एडमिशन किस तरीके से होगा BSc nursing कोर्स में, अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। आप में से अधिकतर स्टूडेंट्स के comment आ रहे थे कि सर ABVMU यानी कि अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी जो है उसमें एडमिशन किस तरीके से होगा, क्या NEET के आधार पर एडमिशन मिलेगा या फिर खुद का एंट्रेंस एग्जाम वो कंडक्ट कराएगी, KGMU में किस तरीके से एडमिशन होगा, इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन दीजिए। तो आप में से अधिकतर स्टूडेंट्स के जो कन्फ्यूजन थे, जो डाउट्स थे, वो सभी दूर हो जाएंगे अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं। सो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझ में आए हम आपको बताने का पूरा प्रयास करेंगे और जितनी भी चीज़ें आपको बताएंगे वो प्रूफ के साथ दिखाएंगे। साथियों, अगर हम बात करें 2021-22 सेशन की, तो 2021-22 में क्या हुआ, BSc nursing कोर्स में जो एडमिशन है वो NEET के थ्रू हुआ। इसके अलावा जो कॉलेजेस थे स्टेट लेवल के, उन्होंने खुद का एंट्रेंस एग्ज़ाम कराया। मतलब कि जो कॉलेजेस जिस यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड थे उस यूनिवर्सिटी ने खुद का एंट्रेंस एग्ज़ाम कराया, उसके बेस पर एडमिशन दिया। इसके अलावा NEET के स्कोर के आधार पर भी एडमिशन हुआ। ठीक है, तो किन कॉलेजेस में NEET के स्कोर के आधार पर एडमिशन हुआ, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये MCC का ऑफिशियल वेबसाइट है, mcc.nic.in। इस वेबसाइट पर जब आप आएंगे UG मेडिकल काउंसलिंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा काउंसलिंग शेड्यूल करके। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने जो शेड्यूल है वो ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे final schedule for online UG counselling MBBS, BDS, BSc nursing और BSc nursing जहाँ पर लिखा है उसके साथ में ब्रैकेट में लिखा हुआ है only for central institutes of nursing, मतलब कि केवल किसके लिए, जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट्स हैं यानी कि जो केंद्रीय संस्थान है या फिर केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं जो कि BSc nursing का कोर्स कराते हैं। मतलब कि अगर आप एक ऐसे संस्थान से भी या फिर ऐसे विश्वविद्यालय से कोर्स करना चाहते हैं BSc nursing का जो कि क्या है, केंद्रीय है, मतलब कि सेंट्रल इंस्टीट्यूट है या फिर यूनिवर्सिटी है, तो उसके लिए आपको NEET यूजी का जो एग्ज़ाम है वो देना कंपलसरी होगा, मैंडेटरी होगा। I hope आप इस चीज़ को समझ पा रहे होंगे। किसके लिए, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है या फिर सेंट्रल इंस्टीट्यूट है जिसमें नर्सिंग का कोर्स कराया जाता है, उसके लिए यहाँ पर चीज़ें कही जा रही हैं। I hope आप समझ गए होंगे किसके लिए कंपलसरी है NEET BSc nursing में एडमिशन के लिए। अब हम बात करते हैं स्टेट लेवल के जो कॉलेजेस हैं या फिर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि BSc nursing का कोर्स कराते हैं। तो साथियों, ये बिल्कुल डिपेंड करेगा उस यूनिवर्सिटी या फिर कॉलेज पर जो कि BSc nursing का कोर्स कराती है। अभी हम बात करें अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी लखनऊ यानी कि ABVMU की, तो इसकी तरफ से कोई नोटिस नहीं जारी किया गया है 2022-23 में एडमिशन के रिगार्डिंग कि खुद का एंट्रेंस एग्जाम इस यूनिवर्सिटी के द्वारा कंडक्ट कराया जाएगा या फिर NEET के स्कोर के आधार पर एडमिशन होगा। अगर हम बात करें KGMU यानी कि King George Medical University Lucknow की, तो इसके द्वारा भी कोई नोटिस अभी तक जारी नहीं किया गया है कि NEET के स्कोर के आधार पर एडमिशन होगा या फिर खुद का एंट्रेंस एग्जाम इस यूनिवर्सिटी के द्वारा कंडक्ट कराया जाएगा। तो अगर हम बात करें एम्स BSc nursing की, तो एम्स की तरफ से अभी तक कोई नोटिस नहीं जारी किया गया है एडमिशन के रिगार्डिंग कि इस बार NEET के स्कोर के आधार पर एडमिशन होगा या फिर खुद का एंट्रेंस एग्जाम एम्स के द्वारा कंडक्ट कराया जाएगा।
ठीक है, तो आप इतना समझ सकते हैं कि जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट्स हैं यानी कि जो केंद्रीय संस्थान है नर्सिंग के, जो कि bsc nursing का कोर्स कराते हैं, उनमें एडमिशन लेना है तो उसके लिए आपको NEET एग्जाम देना ज़रूरी होगा। बट जो स्टेट लेवल के कॉलेजेस हैं या फिर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, ठीक है, उनमें आपको उनका जो स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उनके द्वारा भी आपको एडमिशन मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो हम आपको बता रहे हैं। अब हम बात करते हैं क्या स्टेट लेवल के जो कॉलेजेस हैं या फिर यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि bsc nursing का कोर्स कराती हैं, क्या उनमें भी NEET के स्कोर के आधार पर एडमिशन मिलेगा या फिर खुद का एंट्रेंस एग्ज़ाम कराया जाएगा। तो साथ ही यहाँ पर एक न्यूज़ हमें देखने को मिली है, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये स्पेशली है यूपी यानी उत्तर प्रदेश के लिए। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम का ये आर्टिकल है और ये इसकी डेट है 20 अप्रैल 2022। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे वेडनेसडे 20 अप्रैल 2022 तीन बज के बावन मिनट का ये है आर्टिकल। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं क्या लिखा हुआ है, इस हेडलाइन को आप पढ़ सकते हैं। सीएम योगी का आदेश, NEET से हो GNM और bsc nursing कोर्स में एडमिशन। क्या है पूरी जानकारी, चलिए मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आदेश दिए हैं कि जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी यानी कि GNM और bsc nursing कोर्स में एडमिशन राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा यानी कि NEET के जरिए हों। उन्होंने योग्यता और कौशल विकास में सुधार के लिए हर राजकीय मेडिकल कॉलेज में स्किल लैब की स्थापना करने के निर्देश दिए। साथ ही पैरामेडिकल के कौशल विकास के लिए पाँच नए courses OT technician, radiotherapy technician, anaesthesia technician, dialysis technician और एमआरआई टेक्नीशियन को जोड़ने की कार्य योजना बनाने के भी निर्देश दिए। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सीएम ने कहा कि पैरामेडिकल स्टाफ स्वास्थ्य व्यवस्था की रीढ़ है, कोविड काल में इसका महत्व सभी समझ भी चुके हैं। निर्देश दिए कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा अगले छह माह में प्रदेश में दस हजार पैरामेडिकल स्टाफ की नियुक्ति की कार्यवाही की जाए। नियुक्ति प्रक्रिया उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से पूर्ण शुचिता के साथ कराई जाए। ठीक है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने समक्ष स्वास्थ्य सेक्टर से जुड़े विभागों के प्रेजेंटेशन दौरान ये निर्देश दिए। इसके अलावा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे उन्होंने कहा एक जिला एक मेडिकल कॉलेज का हमारा संकल्प पूरी प्रतिबद्धता से जारी है। आज केवल चौदह जिले ऐसे हैं जहां मेडिकल कॉलेज की स्थापना का कार्य शुरू होना है। यह कार्य शीर्ष प्राथमिकता के साथ पूरा कराया जाए। सीएम योगी ने सरकारी मेडिकल कॉलेजों में नर्सिंग सीटें बढ़ाने के लिए कहा। उन्होंने उन्होंने कहा कि नर्सिंग को एक प्रेरक पेश के तौर पर प्रोत्साहित करना चाहिए। उन्होंने अगले छः माह में तीन पैरामेडिकल स्कूल और चौबीस स्किल लैब की स्थापना के निर्देश दिए। ठीक है, तो ये है पूरी खबर। साथियों ये जो खबर है ये है लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम की आर्टिकल है 20 अप्रैल 2022 का। अगर हम इसकी माने तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि bsc nursing और GNM nursing का जो कोर्स है इसमें एडमिशन NEET के थ्रू हो, ऐसा आदेश है सीएम योगी यानी कि चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी का। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरीके के अगर ये न्यूज़ सही है तो हो सकता है कि उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी में GNM और bsc nursing कोर्स में एडमिशन NEET के स्कोर के आधार पर हो, अगर ये सही है तो ठीक है। लेकिन लेकिन साथियों हमने ट्विटर पर इस प्रकार की न्यूज़ खोजने का प्रयास किया तो हमें इस प्रकार की कोई भी न्यूज़ नहीं मिली, ठीक है। लेकिन इस आर्टिकल में जो चीज़ें मेंशन की गई वो हमने आपको दिखा दी। ये आर्टिकल है लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम का 20 अप्रैल 2022 का आर्टिकल, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो साथियों इस चीज़ को देखने के बाद आप क्या समझते हैं? आप ये समझ सकते हैं कि हो सकता है कि जो स्टेट लेवल के कॉलेजेस हैं या फिर स्टेट लेवल की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि bsc nursing का कोर्स कराती हैं वो भी NEET के स्कोर के आधार पर एडमिशन आपको दे दें। मतलब कि वो चाहें तो bsc nursing कोर्स में या फिर GNM nursing कोर्स में एडमिशन NEET के स्कोर के आधार पर दें, ठीक है। डिपेंड करेगा उन पर कि वो क्या डिसीजन लेती हैं। तो आपको अब क्या करना चाहिए? देखिए अगर आप bsc nursing का कोर्स करना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, NEET का फॉर्म भरना चाहिए। NEET के जो एप्लीकेशन फॉर्म है आ चुके हैं और उसकी लास्ट डेट है 6 मई 2022, ठीक है। तो अगर आप NEET का फॉर्म फिल कर देते हैं उससे क्या होगा, उससे फ़ायदा ये होगा कि आप उन कॉलेजेज में एडमिशन ले पाएंगे जो कि क्या है, सेंट्रल इंस्टीट्यूट्स हैं, मतलब कि जो सेंट्रल कॉलेजेस हैं उनमें तो आप एडमिशन ले ही पाएंगे। इसके अलावा जो स्टेट लेवल के कॉलेजेस हैं या फिर यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि bsc nursing का कोर्स कराती हैं, अगर वे चाहती हैं कि हम NEET के स्कोर के आधार पर एडमिशन दें तो आप उनमें भी एडमिशन ले सकते हैं अगर आप NEET का एग्ज़ाम देंगे। साथियों अगर हम बात करें कि NEET के एग्ज़ाम में NEET यूजी का जो एग्ज़ाम होता है इसमें क्वेश्चंस कौन-कौन से सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं, तो इसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, बायोलॉजी में बॉटनी और जूलॉजी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब आपको NEET के एग्ज़ाम देने का फ़ायदा क्या है? देखिए इसका फ़ायदा तो ये है कि आप इसके द्वारा एमबीबीएस में भी एडमिशन ले सकते हैं और bsc nursing में भी एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। अगर स्टेट लेवल के कॉलेजेस चाहते हैं या फिर यूनिवर्सिटीज़ चाहते हैं कि हम NEET के स्कोर के आधार पर bsc nursing में एडमिशन दें तो आप चाहें तो उनमें भी एडमिशन ले सकते हैं। एक तो ये फ़ायदा रहेगा। इसमें आप क्या पढ़ेंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मतलब कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी और जूलॉजी आप इसमें स्टडी करेंगे अगर आप इसकी तैयारी करेंगे, ठीक है। कोई भी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम देंगे, अगर आप bsc nursing का कोई भी एंट्रेंस एग्जाम देंगे स्टेट लेवल का भी, तो उसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से क्वेश्चंस ज़रूर देखने को मिलेंगे। मतलब कि अगर आप NEET की तैयारी करेंगे, NEET की पढ़ाई अगर आप कर लेते हैं अच्छे तरीके से, तो स्टेट लेवल का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसको आप डेफिनेटली दे सकते हैं। तो ये भी फ़ायदा रहेगा। अगर आप NEET की तैयारी करेंगे तो NEET का एग्ज़ाम तो देंगे ही, साथ में अगर स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्ज़ाम कराया जाता है जिसमें आपको एडमिशन लेना है तो आप उसको भी दे सकते हैं और उसके स्कोर पर आप एडमिशन ले सकते हैं। तो आपके पास दोनों चीज़ें रहेंगी। अगर ये यूनिवर्सिटी या फिर ये कॉलेज अपना खुद का एंट्रेंस एग्ज़ाम कराता है तो आप उसको भी दे सकेंगे और NEET का जो स्कोर है उसके आधार पर एडमिशन देता है तो उसको भी आप दे सकेंगे और आप एडमिशन ले सकेंगे। आई होप आप इस चीज़ को समझ पा रहे होंगे जो चीज़ें मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो उम्मीद करते हैं साथियों ये जानकारी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी और चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अब आपको क्या करना है, देखिए आपको जिस कॉलेज या फिर जिस यूनिवर्सिटी से bsc nursing का कोर्स करना है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करते रहना है, लेटेस्ट अपडेट देखते रहना है कि उसकी तरफ से कोई नोटिस जारी होता है तो आप उसको पढ़िए, देखिए कि bsc nursing admission के रिगार्डिंग तो नहीं है, है ना। तो आप उस चीज़ को देखते रहिए, अपडेटेड रहिए जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं। और वैसे हम भी प्रयास करेंगे जब फॉर्म आए इसके रिगार्डिंग कोई भी नोटिस जारी हो bsc nursing का जो कोर्स यूनिवर्सिटीज़ कराती हैं या फिर कॉलेज कराते हैं उनकी तरफ से, तो हम आपको अपडेट करने का प्रयास करेंगे। बस आप चैनल के साथ जुड़े रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा, तभी आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। इसके अलावा आप Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए, राइट इन्फो क्लब का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर भी आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए साथियों, इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में। आप NEET एग्जाम की तैयारी अच्छे तरीके से करते रहिए। NEET की अगर आप तैयारी करते हैं तो उसके दो फायदे होंगे। एक तो ये होगा कि आप bsc nursing कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं या फिर आप एमबीबीएस में एडमिशन ले सकते हैं। दूसरा फ़ायदा ये होगा कि जो स्टेट लेवल के एंट्रेंस एग्जाम है नर्सिंग के, ठीक है, उस अगर आप NEET की तैयारी करेंगे तो उसकी भी तैयारी हो जाएगी और आप उसको भी दे सकेंगे, उसमें भी अच्छा स्कोर आप कर सकेंगे। चलिए साथियों, इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में।